Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका UPSSSC PET का 28 अक्टूबर के मॉर्निंग शिफ्ट का एग्जाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 28 अक्टूबर के मॉर्निंग शिफ्ट के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो UPSSSC PET exam से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है जरूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि शिवाजी के मृत्यु के बाद मराठा राज्य में प्रभावी शक्ति चितपावन ब्राह्मणों के एक परिवार के पास था, जिन्होंने शिवाजी के उत्तराधिकारी को जो है पेशवा या फिर प्रधानमंत्री के रूप में जो है सेवा प्रदान की थी, और इनमें से कौन सा शहर जो है मराठा साम्राज्य की राजधानी जो है वो बन गया था। तो देखिए शिवाजी के मृत्यु के बाद मराठा साम्राज्य की जो राजधानी है ना, यह आपका पुणे शहर बन गया था। तो ऑप्शन डी पूना शहर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि महावीर स्वामी को जिनके नाम से जाना जाने लगा, जिनका जो है अर्थ पूछा गया था। तो देखिए जिनका जो अर्थ होता है ना वो आपका विजेता होता है, तो ऑप्शन ए विजेता आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि जैसा कि अशोक के शिलालेख में उल्लेख किया गया है, मौर्य साम्राज्य में राजधानी पाटलिपुत्र और अन्य चार प्रांतीय केंद्रों सहित पांच प्रमुख राजनीतिक केंद्र थे, और निम्नलिखित में से कौन सा प्रांतीय केंद्र नहीं था। तो देखिए इनमें से जो आपका प्रांतीय केंद्र जो नहीं था ना वो आपका इंद्रप्रस्थ था। तो ऑप्शन डी इंद्रप्रस्थ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि ऋग्वेद में विश्वामित्र नामक एक ऋषि और किन दो नदियों के बीच जो है वो संवाद है। तो देखिए ऋग्वेद में आपका व्यास और सतलुज के नदियों के बीच जो है ये आपका संवाद है। तो ऑप्शन बी व्यास और सतलज आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि 1722 में कहाँ की सूबेदारी जो है सवाई राजा जयसिंह को जो है वो दिया गया था। तो देखिए 1722 में जो है आगरा की जो सूबेदारी है ना ये सवाई राजा जयसिंह को जो है वो दिया गया था। तो ऑप्शन डी आगरा आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि निम्नलिखित में से किसने अपने सहयोगियों को यह महसूस करने के लिए प्रेरित किया था कि संविधान सभा ब्रिटिश निर्मित थी और ब्रिटिश योजनाओं पर काम कर रही थी, जैसा कि ब्रिटिश चाहते थे इस पर काम किया जाए। तो देखिए इसमें जो आपका सहयोगियों को महसूस करने के लिए जो प्रेरित है ना ये आपके सोमनाथ लाहिड़ी के द्वारा जो वो किया गया था। तो ऑप्शन डी सोमनाथ लाहिड़ी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने जो है परिषद राजनीति में वापसी पर बहस करने के लिए कांग्रेस के भीतर निम्नलिखित में से जो है किस राजनीतिक दल का जो वो गठन किया था। तो देखिए चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू के द्वारा जो है परिषद राजनीति में वापस, आ, वापसी पर बहस करने के लिए जो है कांग्रेस के भीतर स्वराज पार्टी का जो गठन है वो किया गया था? तो ऑप्शन बी स्वराज पार्टी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि कांग्रेस का वह अधिवेशन कहाँ पर हुआ था जिसमें महात्मा गांधी ने जो है अन्य नेताओं को खिलाफत के साथ साथ स्वराज के समर्थन में असहयोग आंदोलन शुरू करने की आवश्यकता के बारे में जो है ये आश्वस्त जो है वो किए थे। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आश्वस्त जो है ये आपका कलकत्ता अधिवेशन में किए थे। तो ऑप्शन सी कलकत्ता अधिवेशन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि निम्नलिखित में से कौन खुदाई खिदमतगार का संस्थापक था और जिसे जो है बहादुर बादशाह खान के नाम से जो है वो जाना जाता था। तो देखिए बादशाह खान के नाम से जो है ये आपके खान अब्दुल गफ्फार खान को जाना जाता था। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 1913 में हिंदुस्तान गदर पार्टी का जो मुख्यालय है ना ये कहाँ पर स्थित था? तो देखिए 1913 में हिंदुस्तान गदर पार्टी का जो मुख्यालय है ना ये आपके सैन फ्रांसिस्को में स्थित था। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि सुरुई, जिसे आप सिरोही के नाम से भी जाना जाता है, कुमुदिनी लिली भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाए जाने वाली जो है एकमात्र स्थलीय कुमुदिनी लिली है? तो देखिए ये जो आपका सिरोही है ना ये आपका मणिपुर राज्य में जो है पाया जाता है। तो ऑप्शन सी मणिपुर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि उड़िया पठार भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो देखिए ये जो आपका उड़िया पठार है ना ये आपके राजस्थान राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन ए राजस्थान आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि शीत ऋतु की शुरुआत में तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में वर्षा का क्या कारण है? तो देखिए शीत ऋतु की शुरुआत में जो आपका तमिलनाडु में तटीय क्षेत्र में जो वर्षा होता है ना ये आपके शीतोष्ण चक्रवात के कारण होता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि राजस्थान के जालौर जिले में जो है किस प्रकार का ग्रेनाइट जो है वो पाया जाता है? तो देखिए राजस्थान के जालौर जिले में जो है ये आपका रोजी पिंक गुलाबी ग्रेनाइट जो है वो पाया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पुर्तगालियों द्वारा निर्मित जो आपका बंदेल चंद चर्च जो था ना ये भारत के किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो देखिए ये जो आपका बंदेल चर्च है ना ये आपके किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका जो है पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि गन्ने की उचित एवं लाभकारी मूल्य यानी एफआरपी को जो है कौन मंजूरी देता है? तो देखिए एफआरपी को जो मंजूरी है ना ये आपके आर्थिक मामलों के कैबिनेट समिति के द्वारा जो वो दिया जाता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय श्रम कानून और समाज सामाजिक सुरक्षा उपाय है जिसका उद्देश्य काम करने का अधिकार यानी राइट टू वर्क की जो गारंटी है वो प्रदान करता है। तो देखिए राइट टू वर्क की जो गारंटी देता है ना ये आपका महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम जो वो प्रदान करता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि स्वर्ण क्रांति भारत में निम्नलिखित में से जो है किस कृषि क्षेत्र में विकास के लिए जिम्मेदार है? तो देखिए स्वर्ण क्रांति की बात कर ले यानी गोल्डन रेवोल्यूशन जो है ये आपके बागवानी के लिए जो है वो जिम्मेदार है। तो ऑप्शन ए बागवानी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि बीमा विनियामक एवं विकास प्राधिकरण का मुख्यालय जो है ये कहाँ पर स्थित है, यानी आपका आईआरडीए का जो है हेडक्वार्टर का नाम जो है वो पूछा गया था। तो देखिए आईआरडीए का जो आपका हेडक्वार्टर है ना ये आपके हैदराबाद में स्थित है। तो ऑप्शन डी हैदराबाद आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा डिपॉजिटरी संस्थान का एक प्रकार नहीं है? तो देखिए ये जो आपका नाबार्ड है ना ये आपके डिपॉजिटरी संस्थान का एक प्रकार नहीं है। तो ऑप्शन ए नाबार्ड आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 के पारित होने के साथ जो है भारत एक अधिराज्य बन गया था और अधिराज्य विधानमंडल ने भारत सरकार अधिनियम 1935 की जो है किस धारा के प्रावधानों के तहत जो है 1947 से उन्नीस सौ उनचास तक जो है ये कानून बनाए थे। तो देखिए ये क्वेश्चन जो आपका थोड़ा सा टफ पूछा गया था और इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे डाउट है ऑप्शन ए और ऑप्शन बी को लेकर। जहां तक मुझे लग रहा है कि धारा 100 में जो है ये आपके कानून जो है वो बनाए गए थे। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो सक, आ, हो सकता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि ऑप्शन बी भी जो है आपका करेक्ट आंसर हो सकता है। तो जिस भी बच्चों का अगर इसका सही आंसर पता है वो कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि एक व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है उसे राष्ट्रपति द्वारा जो है अधिकतम कितने महीनों के लिए जो है मंत्री के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। तो देखिए इसे जो है अधिकतम छह महीनों के लिए जो है वो नियुक्त किया जा सकता है। तो ऑप्शन बी छह महीने आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि उस उच्च न्यायालय का नाम बताइए जिसका क्षेत्राधिकार जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के केंद्र शासित प्रदेश पर है। तो देखिए इसका जो क्षेत्राधिकार है ना ये आपका कलकत्ता उच्च न्यायालय का है। तो ऑप्शन ए कलकत्ता उच्च न्यायालय आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि पंचायती राज संस्थानों के अस्तित्व के लिए भारत की संसद द्वारा जो है तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संवैधानिक संशोधन जो है ये कब पारित किया गया था? तो देखिए तिहत्तरवां और चौहत्तरवां जो संवैधानिक संशोधन है ना ये आपके दिसंबर उन्नीस सौ बिरानवे में जो है पारित किया गया था और लागू कब किया गया था? तो ये आपका उन्नीस सौ तिरानवे में जो है वो लागू किया गया था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि वर्ष 1928 में मोतीलाल नेहरू समिति के द्वारा जो है निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम या फिर विधेयक जो है प्रस्तावित किया गया था? तो देखिए 1928 में मोतीलाल नेहरू समिति के द्वारा जो है अधिकारों का बिल जो है वो प्रस्तावित किया गया था। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि स्वर यंत्र के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है सही दिया गया है। तो देखिए अगर लैरिंग्स की बात कर ले तो ये जो आपका उपस्थितियों से बना एक अंग है और ग्रसनी का श्वसन नली से जो है ये आपका जोड़ता है। तो ऑप्शन डी जो आपका सही जो है कथन जो है वो दिया गया है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि मिल्क ऑफ मैग्नेशिया ये जो आपका किस प्रकार का कोलाइड है। तो देखिए मिल्क ऑफ मैग्नेशिया की बात कर ले तो ये जो आपका सोल कोलाइड है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि निम्नलिखित में से कौन सा कार्बनिक यौगिक जो है मानव शरीर में प्रोटोप्लाज्म को जो वो जमा देता है। तो देखिए प्रोटो मानव शरीर में जो आपका प्रोटोप्लाज्म को जो जमा देता है ना, ये आपका मेथनॉल एसिड जो है वो जमा देता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। तो 28 का ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंतरिक सौर मंडल में जो है स्थित एकमात्र बौना ग्रह है। तो देखिए ये जो आपका सेरेस है ना, ये आपका एकमात्र जो है वो बौना ग्रह है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि बिछुआ जिसे नेटल की पत्तियों भी जो है वो कहा जाता है, यानी नेटल की पत्तियों के चुभने वाले बालों में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल जो है वो मौजूद होता है। तो देखिए बिछुए के पत्तियों में चुभने वाला जो बालों में निम्नलिखित में से जो आपका अम्ल है ना, ये आपका मेथनोइक अम्ल जो है वो मौजूद होता है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन का आंसर मैंने थोड़ा सा गलत बता दिया, आप उसे सुधार कर लीजिएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन का पूछा गया था कि शीत ऋतु की शुरुआत में तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में जो है वर्षा का क्या कारण है। तो देखिए शीत ऋतु की शुरुआत में तमिलनाडु के तटीय तटीय क्षेत्रों में वर्षा का जो कारण होता है ना, ये आपके उत्तर पूर्वी वर्षा ऋतु मानसून के कारण होता है। जहाँ पे मैंने आपको ऑप्शन सी आंसर बताया था, तो ये आपका गलत होगा। ऑप्शन ए जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका मैथ से पूछा गया था, जिसमें एवरेज से प्रश्न पूछा गया था कि England New Zealand one day match में बारिश के कारण इंग्लैंड को जीत के लिए जो अड़तालीस ओवर में 324 रन चाहिए थे। शुरुआती 10 ओवर में औसत स्कोरिंग जो रेट था ना वो आपका 6 था और अगले 10 ओवर ये बढ़कर जो रन रेट था ना वो आपका 8.5 हो गया था। इसके बाद अगले 10 ओवर में ये जो आपका रन रेट है ना ये गिरकर आपका 5.5 पर आ गया था और अगले 10 ओवर में फिर बढ़कर जो है ये आपका 7 पर पहुंच गया था। अब मैच जीतने के लिए जो है इसमें आपका औसत की कितने औसत की जो वो ज़रूरत है। तो देखिए इंग्लैंड को मैच जीतने के लिए जो आपका रन रेट की जो ज़रूरत है ना अब वो आपका 6.75 रन रेट की जो वो ज़रूरत है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि निम्नलिखित में से कौन सा अवरोही क्रम में है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में है। तो देखिए जब अवरोही क्रम की बात आती है ना, यानी बड़े से छोटे से जो आपका करना होता है, तो देखिए इसमें जो आपका बड़े से छोटे क्रम में होगा ना वो आपका ऑप्शन सी होगा। मैंने सॉल्व कर लिया है, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद एक आपका पार्टिकुलर वैल्यू दिया गया था और इसमें पूछा गया था कि इसका वर्गमूल जो है वो क्या होगा। तो देखिए तैंतीस का जो वर्गमूल होगा ना वो आपका जीरो पॉइंट थ्री फोर होगा, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा।
उसके बाद एक आपका फिर से पार्टिकुलर वैल्यू दिया गया था और इसका जो है मान जो है वो पूछा गया था। तो देखिए इसका जो मान होगा ना वो 10 होगा, मैंने इसको सॉल्व कर लिया है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद फिर आपका 35 में जो है मैथ के प्रश्न पूछे गए थे, इसको भी मैंने जो है सॉल्व कर लिया है। उसके बाद दिव्या का जो मासिक वेतन जो है ये कितना होगा, तो ये आपका बत्तीस हजार होगा। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका हिंदी से प्रश्न पूछा गया था कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में जो है विलोम युग में जो है वो आपका सही जो है वो नहीं दिया गया है। तो देखिए जब आप ऑप्शन बी को देखोगे ना, डावाडोल का जो है अस्थिर जो है वो विलोम शब्द दिया गया है, तो ये जो आपका विलोम युग में है ना वो आपका गलत जो है वो दिया गया है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता कि होनहार बीरवान के हो चिकने पात लोकोक्ति का जो अर्थ ये जो है क्या होता है। तो देखिए जब आप ये लोकोक्ति पढ़ोगे ना तो आपको देखेगा, देखने को मिलेगा कि होनहार व्यक्तियों की प्रतिभा जो है वो आपका बचपन में ही जो है वो देखने को जो है वो मिल जाता है। तो ऑप्शन डी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किस विकल्प में जो है सभी शब्द जो है वो पुल्लिंग जो है वो दिए गए हैं। तो देखिए जब आप ऑप्शन डी को देखोगे ना, प्लेटफॉर्म, प्राधिकरण और गिरोह, ये जो तीनों शब्द है ना ये आपके पुल्लिंग शब्द हैं, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में जो है शुद्ध वाक्य है। तो देखिए जब आप ऑप्शन को पढ़ोगे तो ऑप्शन डी रमा ने अपने भाई में से जो है पुस्तक पढ़ने को कहा, ये जो आपका ऑप्शन दिया गया था ना वो आपका शुद्ध वाक्य दिया गया था। जब आप ऑप्शन ए को देखोगे महादेवी छायावाद, छायावादी कवित्री है, तो देखिए ये जो आप कवित्री देख रहे हैं तो ये कवित्री आपका गलत लिखा हुआ है, तो ये तो आपका सही आंसर नहीं होगा, इसलिए ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि कलम के जादूगर ये जो है किसे कहा गया है। तो देखिए कलम के जादूगर जो है ये आपके राम वृक्ष बेना, बेनीपुरी को जो है वो कहा गया है, तो राम वृक्ष बेनीपुरी ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका इंग्लिश से प्रश्न आया था जिसमें फास्टिडियस का जो है आपका एंटोनिम पूछा गया था। तो देखिए फास्टिडियस का मतलब जो होता है वो आपका केयरफुल होता है, लेकिन इसमें आपका एंटोनिम पूछा गया था। तो देखिए फास्टिडियस का जो एंटोनिम होगा ना वो आपका केयरलेस होगा, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 42 की बात कर ले तो इसमें जो आपका correct form of the verb जो वो फिल इन द ब्लैंक्स पे जो वो आपको लाना था। तो देखिए I am the person who, तो इसमें आपका हु से पहले आपका क्या है तो पर्सन है, तो इसमें आपका क्या होगा यानी सिंगुलर है तो इज होगा। ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि इनमें से कौन सा स्पेलिंग जो है वो आपका इनकरेक्ट दिया गया है। तो देखिए जब आप एनिवर्सरी को देखोगे ना, एनिवर्सरी का स्पेलिंग क्या होता है तो ए डबल एन आई होता है और यहाँ पे ए एन आई आपका दिया गया है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक पैराग्राफ से आया था, तो पैराग्राफ में क्वेश्चन नंबर 44 में पूछा गया था कि world highest peaks are located in the. तो देखिए जब आप पैराग्राफ को पढ़ोगे ना तो वर्ल्ड हाईएस्ट पीक जो आपका कहाँ पर लोकेटेड है, तो ये आपका हिमाद्री रेंज में लोकेटेड है, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि northern Indian plains are rich in, यानी जब आप पैराग्राफ को पढ़ोगे तो northern Indian plains are rich in एलुवियल डिपॉजिट्स आपका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन ए 45 का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रीजनिंग से आया था कि एक कूट भाषा में जो है अल्फा को जो है ये आपका प्लस से दर्शाया जाता है और इसमें जो आपका प्लस जो है वो माइनस से जो वो दर्शाया जाता है। तो ये जो आपका इसमें पूछा गया था कि इसमें निम्नलिखित में से जो आप प्रश्न का उत्तर जो है वो खोजें। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 46 को जो है मैंने सॉल्व कर लिया है। तो देखिए जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो आपका जो आंसर निकल कर आएगा ना वो 58 आएगा। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। संख्याओं के दिए गए क्रम में गलत संख्या जो वो ज्ञात करना था। तो देखिए ये जो आपका सीक्वेंस दिया गया था और इसमें जो आपका गलत संख्या ना वो आपका 634 है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि 17 जून उन्नीस को सप्ताह का कौन सा दिन था? तो देखिए 17 जून उन्नीस को जो है ये आपका बुधवार था। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। एक क्वेश्चन आपका रीजनिंग में ब्लड रिलेशन से पूछा गया था और जब इसको आप सॉल्व करोगे ना तो पी क्यू का मामा है और ये जो है किसको दर्शाता है, तो ऑप्शन डी जब आप देखोगे ना तो ऑप्शन डी जो आपका सही दर्शाता है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद आपका एक कथन निष्कर्ष से पूछा गया था कि सभी डंडे जो है वो बंदूकें हैं और कुछ नावें जो है वो डंडे नहीं है, यानी इसका आपका निष्कर्ष जो है वो बताना था। यानी आप एक मान लीजिए ये आपका बंदूक है और सभी डंडे जो है वो बंदूक है तो ये आपका डंडा हो गया, और कुछ नावें जो है वो डंडे नहीं है, यानी कुछ नावें जो है ये आपका डंडे नहीं है। तो इस प्रकार से आपका वेन डायग्राम बनेगा और इसमें जो आपका सही जो आपका निष्कर्ष निकल कर आएगा ना वो आपका ऑप्शन बी आएगा, यानी यदि केवल निष्कर्ष दो ही जो है आपका अनुसरण करता है तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि हाल ही में भारतीय गोल्फर शुभंकर शर्मा ने जो है इंग्लैंड के मसीसाइड में रॉयल लिवरपूल गोल्फ क्लब में जो है संयुक्त आठवें स्थान रहने के बाद ओपन सर्वश्रेष्ठ परिणाम जो है वो दर्ज किया है और उन्हें किस वर्ष जो है अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो देखिए शुभंकर शर्मा को जो है ये आपका 2018 में अर्जुन पुरस्कार से जो वो सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन बी 2018 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारत सरकार द्वारा संचालित निम्नलिखित में से कौन सा निगम जो है Asia transition finance study group यानी ATFSG में शामिल होने वाला जो है ये पहला सदस्य बन गया है। तो देखिए ATFSG में शामिल होने वाला जो पहला सदस्य बना है ना ये आपका पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन लिमिटेड बना है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि गुरुग्राम में स्टार्टअप 20 के समापन समारोह के दौरान जो है भारत ने आधिकारिक तौर पर वर्ष 2014 के लिए जो है किस देश को मसाल जो है वो सौंपा है। तो देखिए 2022 के लिए जो आपका मसाल है ना ये ब्राजील देश को सौंपा गया है। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी जो आपके चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है ना जो कि आपके डी वाई चंद्रचूड़ द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा पोर्टल जो वो लॉन्च किया गया है।
जो अधिवक्ताओं, वादियों, नागरिकों को भारत के सर्वोच्च न्यायालय में जो है प्रवेश के लिए क्यूआर कोड आधारित ई पास का अनुरोध करने की जो है अनुमति जो है वो प्रदान की गई है। तो ये जो आपका ई पास है ना, ये आपका सुस्वागतम है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने जो है भारत में 3.5 टन तक के वाहनों के लिए जो है वाहन सुरक्षा मानकों को बढ़ाकर सड़क सुरक्षा बढ़ाने के उद्देश्य से जो है भारत में एनसीएपी जो है वो लॉन्च किया है और एनसीएपी का जो है वो फुल फॉर्म जो है वो पूछा गया था। तो देखिए एनसीएपी का जो फुल फॉर्म होता है ना, ये आपका न्यू कार असेसमेंट प्रोग्राम होता है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि अगले दशक में निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में जो है व्यापार को 100 बिलियन डॉलर तक बढ़ाने के लिए जो है भारत अमेरिका टास्क फोर्स की स्थापना जो वो किया गया है। तो देखिए हाल ही में आपका इलेक्ट्रॉनिक्स में के लिए जो है भारत अमेरिका टास्क फोर्स की जो स्थापना है वो किया गया है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि विश्व का पहला सात मिनट का जो कैंसर उपचार टीका जो है ये किस देश में शुरू किया जाएगा। तो देखिए विश्व का जो पहला सात मिनट का जो कैंसर उपचार टीका है ना, ये आपके इंग्लैंड देश में जो वो शुरू किया जाएगा। तो ऑप्शन ए इंग्लैंड आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि मध्य प्रदेश में जो आपका मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना जो है ये लागू किया गया है और इसमें जो है महिलाओं के लिए आयु सीमा क्या है। तो देखिए लाडली बहना योजना में जो आपका आयु सीमा है ना, वो आवेदन के कैलेंडर वर्ष में एक जनवरी को इक्कीस वर्ष पूरा करने के लिए हो और साठ वर्ष से जो वो कम हो, ये जो आपका आयु सीमा है। तो ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि पूर्वार्ध सीमांत रेलवे में वर्ष के सूक्ष्म परियोजना के लिए पीएमआई दक्षिण एशिया पुरस्कार जो वो जीता है और ये जो परियोजना है ना, निम्नलिखित में से किस जानवर के जीवन को बचाने के लिए जो है ये आपका इंस्ट्रक्शन डिटेक्ट सिस्टम है। तो देखिए ये जो आपका हाथी को बचाने के लिए जो है इंस्ट्रक्शन डिटेक्ट सिस्टम है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि हाल ही में भारतीय वायुसेना की पश्चिमी वायु कमान द्वारा शुरू किए गए वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास का जो वो नाम बताना था। तो देखिए हाल ही में जो आपका भारतीय वायुसेना को पश्चिमी वायु कमान द्वारा शुरू किए गए जो वार्षिक प्रशिक्षण अभ्यास का नाम था ना, वो आपका त्रिशूल था। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि मेनम वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। तो देखिए ये जो आपका मेनम जो वन्य जीव अभ्यारण्य है ना, ये आपके सिक्किम राज्य में स्थित है। तो ऑप्शन सी सिक्किम आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि तेलंगाना राज्य के पाल आ, पालमपेट गांव में स्थित रामप्पा जो मंदिर है ना, इसे जो आपका 2021 में यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में जो घोषित किया गया था और इसका जो निर्माण है ना, ये किस राजवंश के शासनकाल के दौरान जो है वो किया गया था। तो देखिए रामप्पा मंदिर का जो निर्माण है ना, ये आपके काकतीय राजवंश के शासनकाल के दौरान जो वो किया गया था।
तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारतीय संघ के प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जो है राष्ट्रपति के द्वारा जो वो किया जाता है। तो देखिए अनुच्छेद 75 के तहत जो है प्रधानमंत्री और अन्य मंत्रियों की जो नियुक्ति है ना, ये आपके राष्ट्रपति के द्वारा जो वो किया जाता है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि कुथु भारत के निम्नलिखित में से जो है किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में कुथुम्बलम मंदिर में प्रदर्शित एक सामाजिक धार्मिक कला है। तो देखिए ये जो आपका कुथुम्बलम जो मंदिर है ना, ये आपका केरल में जो है सामाजिक धार्मिक जो वो कला है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान का मुख्यालय ये जो है किस स्थान पर स्थित है। तो देखिए केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान का जो हेडक्वार्टर है ना, ये आपके मैसूर कर्नाटक में स्थित है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि रासायनिक हथियारों का निषेध जो संगठन है यानी OPCW का जो है ना, इसमें कितने सदस्य राष्ट्र हैं। तो देखिए OPCW में जो है टोटल आपके एक सौ तिरानवे सदस्य राष्ट्र हैं। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा जो है मालदीव की आधिकारिक भाषा है। तो देखिए मालदीव का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है ना, ये आपका दिवेही है। तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पुला निम्नलिखित में से किस देश की राष्ट्रीय मुद्रा है। तो देखिए ये जो आपका पुला है ना, ये आपके बोत्सवाना का जो है ये आपका राष्ट्रीय मुद्रा है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि पेरुंगदाई कोंगू विलर द्वारा लिखित महाकाव्य कृति है और ये भारत के निम्नलिखित में से जो है किस साहित्य से संबंधित है। तो देखिए पेरुंगदाई कोंगू वेलिर के बात कर लें तो ये जो आपका तेलुगु साहित्य या फिर तमिल साहित्य हो सकता है। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है, तो जिस भी बच्चे को अगर इसका आंसर पता है वो कमेंट करके बता सकते हैं, क्योंकि मैं आपको पहले ही बता दूं कि इस चैनल पर जो आपको 100% एक्यूरेट आंसर की जो है वो प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे नहीं पता है, जिस भी बच्चे को अगर आंसर पता है वो कमेंट करके बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हिंदी का पैराग्राफ से आया था। जब आप ये पूरा पैराग्राफ जो है वो पढ़ लीजिएगा, मैंने जो है ये पूरा पैराग्राफ पढ़ लिया है जिसमें आपसे पूछा गया था कि हमारे देश में समाज उपयोगी ऊर्ध्व ऊर्ध्वमुखी योजनाओं से वंचित वर्ग जो है ये कौन सा है। तो देखिए इसमें जो आपका वंचित वर्ग है ना, ये आपका ऑप्शन सी है। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 72 की बात कर ले तो लेखक के अनुसार शोषण का शिकार कौन लोग होते हैं। तो जब आप देखिए पैराग्राफ पढ़िएगा ना, तो इसमें जो आपका शोषण का जो शिकार होता है ना, वो आपके ऑप्शन बी यानी वस्तु और सेवाओं का उपयोग करने वाला उपभोक्ता समूह जो है, समूह जो है वो आपके शोषण का शिकार होते हैं। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि समाज के माध्यम वर्ग की कौन सी समस्या है? तो देखिए समाज के मध्यम वर्ग की जो समस्या है ना वो आपके जीवन यापन में आर्थिक परेशानी से जो है सामाजिक प्रतिष्ठा पर खतरा, ये जो आपका सबसे ज़्यादा बड़ा जो है वो समस्या है। तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट अगर क्वेश्चन नंबर चौहत्तर की बात कर ले तो देखिए समाज आ, समाज उपयोगी ऊर्ध्वमुखी योजनाओं से वंचित वर्ग के शोषण के लिए कौन सा उत्तरदायी है? तो ये आपका ऑप्शन ए है, ऑप्शन ए आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि शैक्षणिक और सांस्कृतिक शब्द ये जो आपके किस व्याकरणीय इकाई से संबंधित है और किस प्रत्यय से मिलकर जो वो बने हैं। तो देखिए शैक्षणिक और सांस्कृतिक जो है ये आपके विशेषण और विशेषण शब्द हैं और ये जो आपके एक प्रत्यय से जो है वो मिलकर बने हैं। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका एक गद्यांश आया था हिंदी में जिसमें छिहत्तर नंबर क्वेश्चन में पूछा गया था कि क्या भिक्षावृत्ति देश की एक समस्या है। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट अगर बात कर ले विभिन्न स्थलों पर लोग भीख देने के लिए जो है क्यों बाध्य जो है वो हो जाते हैं। तो देखिए जब आप गद्यांश को पढ़े हुए ना तो ऑप्शन बी जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 78 की बात कर ले तो भीख न देकर भी दूसरे की मदद करने के लिए कौन सा विकल्प जो है आपका वो सही दिया गया है। तो ऑप्शन बी जो आपका वो सही विकल्प जो है वो दिया गया है। पैसे देकर किसी भिखारी को जो, जो है रोजगार धंधे के लिए प्रेरित करके जो है वो मदद जो है वो किया जा सकता है। सॉरी जब आप क्वेश्चन नंबर 78 को जब आप ऑप्शन देखोगे ना तो ऑप्शन सी जो आपका सही निकल कर आएगा। गद्यांश को पढ़ोगे तो 78 का सी आपका करेक्ट आंसर होगा। दान पुण्य और जीवन मुक्ति में कौन सा आपका समास है? तो देखिए दान पुण्य और जीवन मुक्ति में जो है ये आपका द्वंद्व और तत्पुरुष समास है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। खानदानी भिखारी जो है ये आपके कैसे होते हैं? तो ऑप्शन सी जिनकी भीख मांगने की जगह पुश्तैनी है और पीढ़ियों पीढ़ियों से जो है ये आपका निश्चित है। तो ये जो आपका खानदानी भिखारी जो वो आपके होते हैं। तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपका मैथ से आया था जिसमें आपका डीआई से जो है वो प्रश्न जो वो पूछा गया था। तो देखिए डीआई को भी जो है मैंने जो है वो सॉल्व कर लिया है जिसमें इक्यासी से लेकर आपका पचासी तक जो है वो बताना था। तो देखिए इक्यासी में जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो आपका एक सौ नब्बे बटे तीन सौ पच्चीस आएगा। ऑप्शन ए जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगर एटी टू की बात कर ले तो एटी टू में ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगाया eighty point five one percent उनका जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एटी थ्री की अगर बात करें तो देखिए एटी थ्री को भी जो है मैंने सॉल्व कर लिया है और 129.03 परसेंट निकल कर आ रहा है, यानी ऑप्शन सी जो आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर 84 को देखें तो 84 में जो मेरा आंसर आ रहा है ना वो चौबीस बटे तैंतालीस आ रहा है। ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। पचासी में जिन्होंने भी ऑप्शन सी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगर 86 से 80 नब्बे की बात तो इसमें जो आपका पाई चार्ट से प्रश्न पूछा गया था और 86 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ना वो आपका ऑप्शन डी होगा। 6.67 मिनट जो है ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर 87 नंबर क्वेश्चन की बात करें तो 87 नंबर में आपका seven ratio nine option B जिन्होंने लगाया उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 88 की अगर मैं बात कर लूँ तो 88 में जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आ रहा है वो आपका पॉइंट सिक्स सेवन मिनट निकल कर आ रहा है। तो ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले 89 नंबर की, तो 89 नंबर में जो मेरा आंसर निकल कर आ रहा है वो आपका ग्यारह रेशियो चौदह आ रहा है। तो ऑप्शन सी जिन्होंने भी लगा उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अगर 90 की बात कर ले तो 90 में जो करेक्ट आंसर होगा ना वो आपका 8 मिनट होगा। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर 91 की बात कर ले तो देखिए 91 में जो ऑप्शन बी आपका वो करेक्ट आंसर होगा। 92 की बात कर ले तो 92 में ऑप्शन सी जो आपका करेक्ट आंसर होगा। 93 की बात कर ले तो 93 में ऑप्शन सी वन जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 94 की बात कर ले तो 94 में जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आ रहा है ना वो आपका बांग्लादेश आ रहा है। ऑप्शन बी जिन्होंने भी लगाया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 95 की बात कर ले तो 95 में जो ऑप्शन डी जिन्होंने भी 95 में मालदीव लगा कर आया है उनका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर 96 की बात कर तो ये जो आपका तालिका से सवाल जो है वो पूछा गया था और तालिका को जो मैंने एक ही क्वेश्चन अभी सॉल्व किया है जिसमें जो आंसर निकल कर और वो आपका 65 लीटर निकल कर आ रहा है, तो 96 का ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा ये सब तालिका आप जो आप सॉल्व कर लीजिएगा। तो सभी 100 प्रश्नों का जो मैंने 100% एक्यूरेट आंसर की के साथ बताया है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह पल पल की अपडेट पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.